हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू स्रीजी फूड, हूँछू मनीशा ठककर, आजे हूँ तमने एक जूसर मिक्सर ग्राइंडर नो डेमो प्लस प्रोड़क्त रिव्यू बतावा नीचू, जे प्रीती जोड़ियाक नो छे, औने मैं थोड़ा टाइम पहला जने परचेस कर्यू, मैं एवाप्रियू तो ये मने खूबज पसंद आवियू, तो मैं विचारियू के एना रिव्यूस तमारी साथे शेयर करवा जोई है, किमके रोज लेडिज ने आव बदी वस्तू, रूटीन मा यूज करवा मा आउती जोई छे, कि जे कटिंग, चौपिंग, के लोट बिल्कुल कॉम्प्लिकेटेड ना थी, तो मने खूबज पसंद आवियू, तो तमें जो फ्यूचर मा नव मिक्सर लेवा नो विचारता होई, कि जूसर लेवा नो विचारता होई, तो तमारी चौइस ना लिस्ट मा तमें डेफिनेटली आम जूसर मिक्सर ग्राइंडर न एक चटनी नू जार, एक मास्टर जार, औने एक फ्रूट, जूस, औने स्मूधी माटे नू छे, आनी ब्लेड इटली शार्प छे, कि तमें हर्दर ने फक्त ब्य मिनिट मा दढ़ी सको छो, तमें आमा जेपन फ्रेश फ्रूट ना जूस बनाओ छे, वीस टका जिल्ला जीने तमें फटा-फट समारी पन सको छो, गणा बदा आना क्वालिटी टेस्ट थायेला छे, जैमा चे आनू मट्रियल्स तो इको फ्रेंडली मट्रियल्स छे आनू, आमा जे पन रब्बर प्लास्टिक अने स्टिल नो उप्योग थायो छे, ए फूड ग्रेड मट्रियल्स नो छे, बसो पंदर कल्लाक नो आनो मट्र नो टेस्टिंग थायेलू छे, 30 मिनिट सुधी तमें कॉंस्टन्ट आने चलावी सको छो, के अडग दाल चाणानी दाल तमारे अड़्दो कल्लाक सुधी मिक्सर चलाई ने अने ग्राइन करवी छे, तो पन करी सको छो, 10 कल्लाक आनो ब्लेड नो टेस्टिंग थायेलू छे, आना आमा जे लोक अनलोक सिस्टम छे, ए पन खुबस सारी छे, तो बद्दी जरीते आना फेचर्स खुबस सारा छे, तो चालो एनो डेमो जोईले, तमें जोई सको छो, आ मिक्सर नी डिजाइन अने कलर बनने खुबस सरस छे, जे देखवामा खुबस सरस लागे छे, आ त्रोण जार कोई पन तमें मिक्सर लो तो एनी साथे आवताज होई छे, आ त्रोण एनी कैपिसिटी पन में तमने हमना ज बतावी के जे आनी साथे आवे छे, हवे जे बे एक्ष्रा जार छे, एमाच्या फ्रेस फ्रूट जूस अने स्मूधी बना आमाटे नू, अत्यार्य जे आना अटेचमेंट ऑटला चे, एना थी तमें फ्रेस फ्रूटनू जूस बनावी सको छो, तो अत्यारे जे ब्लेड लागेली छे, ए फ्रूट जूस बना आमाटे उप्योगमा आवे छे, जे आरे स्मूधी बनावी होई, आसाग बाजी समारवा माटे नी, छिनवा माटे नी, अन्या स्लाइस बनावा माटे नी, आरीतनु एक प्लास्टिक नुँ अटेजमेंट होई, एमा तमारे आ जे पन ब्लेड वापरवी होई, ए आरीते लगावी देवानी, खुबस सरण ताथी तम्याने लगावी सक्सो, ज जे प्लास्टिक नुँ अटेजमेंट चे, एमा तम्ये नारंगी के मौसंबी नु रस तमारे बनावो चे तो ए बनावी सकों चो, आ लगावी ने एना उपर नारंगी के मौसंबी जै नो रस बनावो हो ये बनावी सकाई जयारे तम्हें आ मिक्सर ने चालू करो छो त्यारे आमा खुब सरस एक ब्लू कलर नी लाइट थाई छे जे खुब सरस लागे छे हवे ब्लेक अटेच्मेंट छे दर वक्ते तम्हारे मास्टर जार मा वापर वानू होई छे तो पहला हुँ तमने स्लाइसर यूज करी ने बताओ तो मैं स्लाइसिस वाडी बलेडा मा लगावी छे उप्पर नू ढाकणू आरीते फिट करी देवानू छे लोक थाई गवु छ एने मिक्सर मा लगावी दैए एक बटाकू मैं लीदू छे जैने छोली लईसू बटाकाने आडू उब्भू जेम मुकू होई एम मुकी सको मैं त्यारे आडू मुक्यू छे एना उपर आरीते एक ढाकणू आवे छे ए लगावी दैसू जैने प्रेशर पन क्यावा एक नी वेफर बनावी होई तो फटा फट तमें आरीते आनी स्लाइस बनावी सको छो आज रीते तमें बीटनी गाजर नी के काकडी नी पन स्लाइस तयार करी सको छो हवे मैं एक दूधी लीदी छे जैने छिने लईये तो आ ब्लेड काडी ने जे छिनवा माटे नी ब्लेड छे ए लगावी देवानी एनू ठाकणू फिट करी दैसू आने आरीते लोक करी देवानू छे हवे छोलेली दूधी आमा मुकी दैसू एक नी स्पीड पर रहने चलावी लाईसू तम्हें जोई सको छो फटा फट दूधी नू छिन थाई गयू छे तो तम्हें आरीते दूधी गाजर काकडी बीट जैनू पन तमारे छिन करूँ छे फटा फट तम्हें करी सको छो हवे जे कटिंग चोपिंग नी जे बलेड चे एहुं लगावी दाउचू हवे आमा जे पन सागभाजी तमारे समारवू छे एना मुट्टा टुकडा करी देवाना अत्यारे में गाजर लीदू छे एना मुट्टा टुकडा करी दीदा छे ढाकणू बंद करी दैसू एकनी स्पिडपर चलावी लवचू आने जे नू मोट्टू जेवू तमारे समारवू होई एवू समारी सको छो तो तमें जोई सको छो एकदम सरस जिनू गाजर समाराईने तैयार थाई गयूँछे के जे आपने मंचूरियन बना आमाटे वापरता होई ये छी आज रीते तमें कोबीच, केपसीकम, मिक्स वेजीटेबल जीपन तमारे जिनू समारू छे समारी सको छो हवે फ्रेस फूर्ट जीस बना आमाटे आरीत आने फिट गरी देवानू छे एमा फूंग गाजर ना टुकड़ा एड करो छो मिक्सर ने फिट करी देऎ आरीते आर इतनू एक अटेच्मेंट आवे चे लगावी देवानू नीचे एक ग्लास मुकी देवानू नाना बाळकोंने फ्रेश फ्रूट जूस तमारे आप पूछे कि जे ब्य वरस्ती नाना होई जो नॉर्मली मिक्सर मा काड़िये तो यमा थोड़ू पाणी एड करवो पड़े आमा पाणी एड कर्यावगर नू 100% प्योर फ्रेश फ्रूट के वेजिटेबल नू जूस तमें बनावी सको छो तो नाना बाळकोंने अपवा माटे के कोई बिमार व्यक्ति ने तमारे आप पूछे तो 100% प्योर फ्रेश फ्रूट के वेजिटेबल नू जूस आरीते तया आज रीते तम्हें दूदी पालग बीट टामेटा जहनू पन तमारे रसके जूस बनावू छे तम्हें फटाफट बनावी सको छो तो आ तर्बुचनू जूस पन बनीने तयार छे आ रीते मैं किदू ये प्रमाणे तम्हें अलग-अलग फ्रेस फ्रूट के वेजिटेबल न प्रास्टिक ने ब्लेड छे ए में लगावी दीदी छे गौनो लोट में लिदो छे पैला थोड़ू तेले आड करी देईसू स्वात प्रमाणे मीठू आड करवानू जे मेल विवर्स छे के जैने लोट बांता नथिया वड़तू एना माटे खुब जहलफूल राये छे ग बाउनो जुन लोट एड करी देवानू थोड़ू पाणी एड करी सू ढाकणू बंद करी देईया आनू हवे एकनी स्पीड पर मिक्सर ने चलावी सू तमारे धीलो कठण जेवो लोट बांधू है ए प्रमाणे पाणी एड करवानू अ त्यार हूँ धीलो लोट बांधी तैयार करो छू लोट बंधाई गयो छे एने हुँ एक बॉल मा लई लवचू अने थोड़ू तेल लई ने मसले लवचू आ प्रोसेस तमारे अंदरज करवी होई तो पन करी सको छो तो तमें जोई सको छो एकदम सरस लोट बंधाई ने तैयार थाई गयो छो अने एपन ख अने आने फिट करी देवानू आरिते तो हवे स्मूधी माटेनू जार तैयार थाई गयो छे स्मूधी बनावता हो त्यारे आ अटेच्मेंट यूज करवानी जरूर नथी पड़ती उपर आरिते नूग धाकणू आयो छे ए तमारे यूज करवानू होई छे तो स्मूधी क बेभाग मा कट करी लेवानी हवे आनी उपर मुखी सु अने मिकसर ने एक नी स्प्रीड पर चलावी सु अने ओरेंज ने तमे शेर दबावता जसो इटले फटा फट आनो रस निकली जसे तो तमे आरिते नारंगी नो मोसंबी नो के नारंगी मोसंबी नो मिकस रस तमारे बनावो छे तो फटा फट तमे बनावी सको छो तो फ्रेस और एननो जूस पन बनीने तयार छे तो जो ने फ्रेंड्स आने यूस करूँ किटलू इजी छे तो अवे बात करी आनी प्राइज नी तो लगबगा साथ हजार आसपास मड़ी जतू होई छे तो तमे नजीक ना क प्रोडक्त रिव्यू नो डेमो पसंद आयो हसे